नमस्कार मैं हूँ वैस नभी बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार में असिस्टन्ट प्रोफेसर के लिए 4108 पदों पर बंपर भरती नीजी अस्कूलों की बुनियादी सुविधाओं की सिक्षबिभाग करेगा जाच सेहत के साथ अब मस्रूम बढ़ाएगा आए नितीज सरकार की नई योजना ट्रेनों में नहीं जहेलनी परीगे पानी की किल्लत स्टेशनों पर नई विवस्था सुरू हीट वेव से बचाव के लिए मदान केंद्रों पर पिलाए जाएगी हेमियोपैथिक दवा इसके साथ ही बढ़ते हैं साम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से बिहार में असिस्टन्ट प्रोफेसर के लिए 4108 पदों पर बंपर भरती निकाली गई है बिहार के विस्विद्यालयों में असिस्टन्ट प्रोफेसर के 4108 पदों पर बहाली के लिए आज सुक्रवार से इंटर्विव की प्रकिरिया सुरू हो गई है बिहार राज विश्विद्याले सेवा आयोग असिस्टन्ट प्रोफेसर के अभ्यर्थियों का इंटर्व्यू लगा है आज पहले दिन दर्सन सास्त्र के अभ्यर्थियों को साक्षातकार के लिए बुलाया गया इसके बाद अन्य विसयों के अभ्यर्थियों के लिए आवेदन कितिती जारी की जाएगी आज 24 मई से सुरू हुई इंटर्व्यू की प्रिकिरिया दिसंबर 2024 तक चलेगी और सफल होने वाले अभ्यर्थियों की बहाली प्रिकिरिया दिसंबर महीने तक पूरी कर ली जाएगी सेहत के साथ अब मस्रूम बढ़ाएगा आए नितीज सरकार की नई योजना बिहार सरकार के क्रिशी विभाग उदयन निदे साले किसानों के साथ आम लोगों के लिए अच्छी योजना ले कर आई है वितेई वर्थ 2024-2025 के लिए मस्रूम हट और मस्रूम किट योजना को स्विक्रती दे दी गई है इसमें खेती हर भूमी वाले किसानों के लिए मस्रूम हट की योजना है जबकि बगैर खेती हर भूमी वाले लोगों के लिए मस्रूम किट की योजना लाब दायक होगी मस्रूम हट योजना में 50 फीसदी अनुदान और मस्रूम किट योजना में 90 फीसदी अनुदान का लाब मिलेगा नीजी स्कूलों की बुनियादी सुविधाओं की सिक्छा विभाग करेगा जाच प्रात्मिक सिक्छा निदेशक मिथिलेस मिस्र ने गुरुवार को सभी जिला सिक्छा पदाधिकारियों को नीजी स्कूलों की बुनियादी सुविधाओं की जाच करने का निर्देश दिया है सिक्षा विभाग द्वारा सभी नीजी स्कूलों में बुनियादी सुविधाओं की जाच किया जाएगा विभाग के पदाधिकारी ये चेक करेंगे कि नीजी स्कूलों में पेई जल सचाले प्रयाप्त वर्ग कक्च खेल मैदान पुष्तकाले चहार दिवारी उपलब्द है या नहीं है साथ ही अभी देखा जाएगा कि स्कूलों में कितने सिक्छक हैं और सभी सिक्छक पर सिक्छित हैं या नहीं स्कूल की किसी बोट से संबधता है या नहीं इसकी भी जाच की जाएगी निदेशक द्वारा इस संबंध में D.E.O को पत्र भेजा गया है हीट वेब से बचाओ के लिए मद्दान केंद्रों पर पिलाई जाएगी हेमियोपैथी दवा 25 मई को लोकस्भा चुनाव के छठे चरन का मद्दान होना है बिहार में छठे चरन में 8 लोकस्भा सीटों पर मद्दान होंगे दरसल हीट वेब से बचाओ के लिए राज आयूस समीती ने मद्दान केंद्रों पर होमियोपैथी दवा ग्लोनोनियम 200 उपलब्ध कराई है इसके उपयोग से हीट श्ट्रोक का प्रभाव काफी हद तक कम हो जाएगा नीजी स्कूल संचालकों को करना होगा पंजियन सिक्षा विभाग का नया फर्मान सिक्षा विभाग के अपरमुख्य सचिवके के पाठक ने बिना पंजियन कराये चल रहे नीजी स्कूलों पर नकेल कसने की तैयारी कर ली है सिक्षा विभाग की ओर से आदेश जारी किया गया है कि अब नीजी स्कूल संचालकों को इस सिक्षा पॉर्टल पर पंजियन कराना होगा तब ही वह किसी को टीसी दे सकते हैं वरना उनके द्वारा जारी किये गए टीसी मानने नहीं होंगे और अपराध की स्रेनी में माना जाएगा ऐसा करने पर विभाग नीजी स्कूलों के संचालकों पर फरजी टीसी जारी करने के आरोप में प्रात मिकी भी कर सकता है ट्रेनों में नहीं जहलनी पड़ेगी पानी की किलत स्टेशनों पर नहीं विवस्था सुरू भारतिय रेलवे द्वारा बिहार के बारा प्रमुख स्टेशनों पर खास इंतजाम किया जा रहा है पुर्व मध्य रेलवे के मुख्य जन संपरक अधिकारी सरस्वती चंद्र के अनुसार अब ट्रेनों के कोचों में जल्द पानी भरने के लिए स्टेशनों पर तोरित जल प्रनाली का प्रियोग किया जा रहा है जिससे स्टेशनों पर महज 10 मिनट के ठहरा होने पर ट्रेनों में पानी भर दिया जाएगा इस प्रनाली के डिश्चार्ज दर अधिकतम 200 लीटर पर मिनट है जिससे आवसेक्ता अनुसार पानी भरा जा सकता है और ट्रेन में सफर के दोड़ा अंसव चालयों में लोगों को पानी की समस्या नहीं जहलनी पड़ेगी छठेचरन के चुनाव को लेकर बिहार में सक्त प्रशासन लोक्सभाचुनाव 2024 के छठेचरन का मद्दान 25 मई को होना है इसे लेकर इंडो नेपाल सीमा को नेपाल ग्रिह मंत्राले के आदेसानुसार नेपाल सरकार द्वारा 72 घंटों के लिए सील कर दिया गया है वालमी की नगर में इंडो नेपाल सीमा 48 घंटे के लिए बंद रहेगा तो साथ ही बगहा में वोटिंग को लेकर पुलिस की सीमा छेतर में गस्ती भी बढ़ा दी गई है बता दे कि इस बीच नेपाल से आकर भारत में वोट करने वाले वेक्तियों को प्रवेश की जाजत दी जाएगी मुझपरपुर में 112 बोतल विदेशी सराब बरामद मुझपरपुर प्लाटफॉर्म एक के क्रू लॉबी के पास रेल पुलिस द्वारा एक यूवक को 72 बोतल विदेशी सराब के साथ गिरफतार किया गया है यूवक की पहचान नगर थाना छेतर के गुदरी रोड के प्रित्वी कुमार के रूप में हुई है यूवक पर उतपाद अधिनियम के तहत केस दर्ज किया गया है वहीं आरपी एफ पोस्ट मुझफरपुर द्वारा विदेशी सराब की 40 बोतल को जब्त किया गया है मामले में आरपी एफ पुलिस ने मुझफरपुर थाना में प्रात्मी की दर्ज कराया है पीम मोदी की सुरक्षा को लेकर प्रशासन अलर्ट परधान मंत्री मोदी 25 मई को आठवी बार बिहार दोड़े पड़ा रहे हैं 25 मई को पीम विसेस विमान से पतना पहुंचेंगे पतना से वे हेलिकॉप्टर से बिक्रम के लिए रवाना होंगे जहां से वो चुनावी जनसभा को संभोधित करेंगे परधान मंत्री की सुरक्षा को लेकर प्रशासन बेहद अलर्ट दिख रहा है बिक्रम में सुरक्षा विवस्था चौकस कर दी गई है कारेक्रम स्थल के 5 किलो मीटर की परिधी में ड्रोन, होट एर वलून, पैरा मोटर्स, पैरा ग्लाइडर, पावर्ड हैंड और ग्लाइडर्स और नन कंवेंचनल फ्लाइंग अबजेक्ट पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है यह आदेश आज 24 मई सुबह 9 बजे से लागू कर दिया गया है जो कल 25 मई रात 9 बजे तक लागू रहेगा तेजस्वी ने परशांद किसोर को बताया बीजेपी का एजेंट जन सुराज के संस्थापक और चुनावी रनितिकार परशांद किसोर को आरजेडी नेता और पूर्व डिप्टी सियम तेजस्वी यादव ने बीजेपी का एजेंट करार देते वे कहा है कि बीजेपी उन्हें माहौल बनाने के लिए फंड दे रही है उन्होंने कहा है कि परशांद किसोर बीजेपी की मानसित्ता वाले लोग है तेजस्वी यादव ने उस वीडियो का भी जिक्र किया है जिसमें नितीज कुमार ने कहा था कि अमित साह के कहने पर उन्होंने परशांद किसोर को पार्टी का राश्रिय उपाध्यक्ष न्युक्त किया था उन्होंने आगे कहा कि प्रशान्त की सोड अपने जिला अध्यक्ष को सैलरी पर रखते हैं जो विसो की सबसे अमीर पार्टी भाजपा भी नहीं करती पता नहीं उनके पास इतना पैसा कहां से आता है Employment War पर नितीस ने किया तेजस्वी पर पलटवार गुरुवार को बिहार के CM नितीस कुमार ने बकसर और रोहतास में NDA प्रत्यासियों के पक्ष में आयोजित जनसभा को संबोधित करते वे कहा कि भाजपा के साथ रहने पर राजी का तेजी से विकास हुआ है इस दोरान राजे और केंद्र सरकार की उपलबदियां गिनवाते वे उन्होंने राजद और कॉंग्रेस पर जम कर हमला बोला और राजद के जंगल राज की याद दिलाई विपक्षी ने ता परतिपक्ष तेजस्वी आदव के नौकडी देने के दावे पर पलटवार करते वे सीम ने कहा कि 15 साल में कितनी नौकडी उनकी पार्टी ने दी है यह सब को पता है उन्होंने दावा किया कि 4 लाख सरकारी नौकडी और 1 लाख लोगों को रोजगार राजी की NDA सरकार ने दिया है आचार सहिता के उलंगन पर BSP प्रत्यासी गिरफतार गोपाल गंच जिले के कुचाई कोट थाना पुलिस ने आदर्स आचार सहिता के उलंगन के मामले में बसपा उमीदवार सुजीत राम को गिरफतार कर लिया है पुलिस अधिक छक्स्वर्न प्रभात के अनुसार बसपा प्रत्यासी सुजीत कुमार राम द्वारा चुनाव प्रिचार के अंतिमदिन रैली और जुलूस निकालने की अनुमती मांगी गई थी प्रशासन के द्वारा बसपा प्रत्यासी को भगवानपूर से चनावे थाने गोपाल गंज बरकुई या कोई नी बड़ोली से होते वे धर्म परसा तक जाने की अनुमती दी गई थी लेकिन बसपा प्रत्यासी द्वारा रूट चार्ट का उलंगन कर कुछाई कोट विधानसभा छेतर के अन्य गाउं में जाकर प्रचार प्रशार किया गया साथ ही जिस वाहन का उप्योग प्रचार में किया जा रहा था उसकी अनुमती भी नहीं ली गई थी समराट चौधरी ने बिहार पुलिस को दिया बरा अल्टिमेटम वैसाली लोक्स भाचेतर के मीनापुर विधानसभा में जनसभा को संबोधित करते वे डिप्टी सीम समराट चौधरी ने बीते दिनों हुए ठेकेदार अजय कुसवाहा उर्फ अजय महाकाल हत्याकांड को लेकर मंच से बिहार पुलिस को चेतावनी देते वे 48 घंटे का अल्टिमेटम दिया है समराट चौधरी ने कहा है कि हाल ही में अजय कुसवाहा की हत्या हुई अगर 48 घंटे में हत्यारे को पक्रा नहीं गया तो फिर पुलिस वालों की वर्दी उतार दी जाएगी चौधरी सीट से आरजेडी प्रत्यासी रोहिनी आचारी के साथ घूम रहे पुर्व मुख्यमंत्री राब्री देवी के बोडिगार्ड को सस्पेंट कर दिया गया है पटना जिला बलके सिपाही जितेंद्र सिंग बिहार की पुर्व मुख्यमंत्री राब्री देवी की सुरक्षा म मगर अनाधिक्रित रूप से सारन लोक्स भाचेतर से राजत प्रत्यासी रोहिनी आचारी के साथ जाने की वजह से उन्हें ततकाल प्रभाव से निलम्बित कर दिया गया है। निलम्बन का आदे इस पतना जिला के वरिये पुलिस अधिक्चक ने जारी किया है। धोनी के रिटार्मेंट पर CSK के CEO ने दिया जवाब। MS धोनी के रिटार्मेंट को लेकर सोसल मीडिया पर चर्चा काफी तेज है। और ऐसा माना जा रहा है कि ये धोनी का आखिरी IPLC जन है। हाला कि माही ने अभी तक अपने रिटार्मेंट को लेकर कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया है। इस बीच चलनई सूपर किंग्स के CEO कासी विसोनात ने इस सवाल का जवाब दिया है। कासी विसोनात ने कहा है कि इस सवाल का जवाब तो MS धोनी ही दे सकते हैं। लेकिन हमें उम्मीद है कि वो अगले साल भी CS के के लिए खेलेंगे। यही मेरी इच्छा है और यही फैंस भी चाहते हैं। बीते दिन हमारे द्वाड़ा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सक्सल में लिख कर दिया है। गजर सहद्राबाद और राजस्थान रोयल्स के बीच मुकाबले में किस टीम की जीतने की संभाव ना है। आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्षन में लिख कर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी नीज? और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देख रहें तो पेज को लाइक करना नभूले, धन्यवाद!